जल्द दिल्ली कैपिटल से जुड़ेंगे रोहिश शर्मा इस तारीक को रिलीस करने जा रही है मुंबई इंडियंस IPL इत्यास के सबसे सफल कप्तानों में शुमार रोहिश शर्मा को अचाना की उनकी IPL टीम मुंबई इंडियंस द्वारा कप्तान पस से हटा दिया गया है और उनकी जगे हार्दिक पांडिया को अगला कप्तान न्युक्त कर दिया गया है जिस बज़े से अब हिट मैन ने मुंबई का साथ छोड़ दिल्ली कापिटल्स को जोइन करने का फैसला कर लिया है और वह जल्द ही दिल्ली में शामिल होने जा रहे हैं तो आईए जानते हैं उस तारीक के बारे में जब रोहित मुंबई इंडियन्स का साथ छोड़ दिल्ली में जोइन होंगे दरासल रोहित शर्मा का नाम किसी मामूली कप्तानों की लिस्ट में नहीं बलकि IPL के सबसे बेस्ट कप्तानों की लिस्ट में शुमार है और ऐसे में मुंबई इंडियन्स त्वारा अचानक उने कप्तान पस से हटाये जाने की वज़े से वह मुंबई का साथ छोड़ दिल्ली कैपिटल्स में जोइन होने जा रहे हैं जिसे वह 20 दिसंबर को जोइन करने वाले हैं मेडिया रेपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार रोहिश शर्मा ने अचानक कप्तान पस से हटाये जाने के बाद अब गुस्टे में मुंबई का साथ छोड़ दिल्ली को जोइन करने का फैसला कर लिया है और वह दिल्ली कापिटल्स को 20 तारीक को जोइन करने वाले हैं हाला कि अधिकारिक तौर पर इसकी पुस्टी नहीं हुई है मगर एक्सपर्ट का भी यही वानना है कि वह ऐसा फैसला ले सकते हैं साथ ही अब एक बार फिर ट्रेड विंडो ओपन होने की बज़य से उनकी पुस्टी होते दिख रही है बता दें कि IPL 2024 ओक्सन का आयोजन 19 दिसंबर को होने वाला है जिसके एक दिन बाद यानि 20 दिसंबर को एक बार फिर ट्रेड विंडो ओपन होगी जिस बज़य से सभी अनुमान लगा रहे हैं कि रोहित दिल्ली को जोइन कर सकते हैं ऐसे मैं अब देखना है कि आखे रोहित शर्मा किसी दूसरी टीम में जाएंगे या नहीं आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में